Friends, welcome to my YouTube channel civil engineer. दोस्तों आज हम इस वीडियो में सीखेंगे जो एक Civil Engineer होता है दोस्तों, जो भी building में जो सरिया यूज़ करते हैं मकानों में या बीम में, कॉलम में, जो भी हम सरिया यूज़ करता है एक Civil Engineer, उसका Weight कैसे निकालता है वो वो वही चीज़ आज हम इस वीडियो में अपनी इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। और दोस्तों उसका एक formula होता है। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूं, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आगे भी इन फ्यूचर में ऐसी ही वीडियो जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी, यूजफुल होगी, लेकर आता रहूँगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि किसी ज़रूरतमंद को वो हेल्प कर सके। तो चलिए दोस्तों एक बार वीडियो शुरू कर लेते हैं। जो formula formula होता है दोस्तों, जो formula होता है वो होता है डाया इंटू डाया। जो सरिया निकालने का, सरिया का जो Weight होता है निकालने का जो formula होता है, डाया इंटू डाया अपॉन एक सौ पैंसठ। तो डाया मीन्स क्या होता है दोस्तों, डाया मीन्स होता है जितने भी एम एम का जो सरिया होता है, स्टील होता है, Steel Bar होता है, कि जितने भी एम एम का होता है उसी को उससे एट इंटू करते हैं। तो फॉर एग्जांपल जैसे एट एम एम का सरिया दोस्तों, तो उसको एट से ही मल्टीप्लाई करेंगे, अपॉन में एक सौ पैंसठ करेंगे, तो उसका जो सोल्व करने के बाद आता है zero point three nine K G per metre. जो जीरो पॉइंट थ्री नाइन आया है वो एक के जी, मतलब कि के जी आया है एक मीटर, एक, एक मीटर का Weight आ गया है। तो zero point three nine into twelve, twelve क्यों किया दोस्तों, ट्वेल्व हमने इसलिए किया क्योंकि जो एक रोड होती है, जो सरिया होता है, उसकी जो लेंथ होती है एक सरिये की, वो बारह मीटर के आसपास होती है, बारह मीटर ही होती है। तो एक मीटर का Weight है zero point three nine into twelve, तो ये आ गया दोस्तों फोर पॉइंट सिक्स एट। ठीक है, अब इसमें ये आ गया एक रोड का। एक जो बंडल होता है सरियों का, उसमें जो आठ एम का जो बंडल होता है उसमें बारह सरिये होते हैं। ठीक है दोस्तों, अब जो फोर पॉइंट सिक्स एट को हम इंटू करते हैं ट्वेल्व से, तो जो सोल्व करने के बाद आता है fifty six point sixteen K G. ये मतलब कि एक बंडल का Weight आ गया दोस्तों ये। ठीक है, बहुत आसान है दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं है। एक, एक मतलब कि एक मीटर का Weight ही होता है zero point three nine eight M M के सरिये का। इसी को हम ट्वेल्व से इंटू कर देते हैं क्योंकि एक उस मतलब जो सरिये की लेंथ होती है ट्वेल्व मीटर होती है, ये फोर पॉइंट सिक्स एट हो गया। अब इसी को हम ट्वेल्व से किया, ट्वेल्व से क्यों किया, क्योंकि <clears throat> twelve से हमने इसलिए किया क्योंकि जो गुच्छा होता है, बंडल होता है, उसमें बारह सरिये होते हैं आठ एम के में, तो fifty six point sixteen K G एक बंडल का Weight हो गया। और जितने उसमें बंडल होंगे उसको हम इससे गुना कर देंगे। भी जैसे हमने मंगाए हैं बारह बंडल, तेरह बंडल, चौदह बंडल, what ever पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार कितने भी हो उसको हम इसे गुना कर देंगे। एक दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे टेन का जो टेन एम का सरिया होता है, सेम वही चीज़ है, formula वही है, डाया इंटू डाया अपॉन एक सौ पैंसठ। तो जैसे दस एम का सरिया है, टेन इंटू टेन, मतलब दस एम का सरिया इंटू दस एम का सरिया अपॉन एक सौ पैंसठ, इसका जो वेट होता है दोस्तों zero point six nine K G, ये एक मीटर का वेट आ गया, ठीक है। अब zero point six two zero sorry zero point six two K G एक मीटर का वेट आ गया। Zero point six two into twelve, twelve वही एक, एक जो सरिया होता है उसकी लेंथ होती है, तो इसको हम ट्वेल्व से इंटू करते हैं तो seven point four four K G, मतलब कि एक जो सरिया होता है टेन एम का, उसका एक सरिये की जो वेट होता है सेवन पॉइंट फोर फोर, सात किलो इतना होता है। Seven point four four into ten, ten क्यों किया, जो टेन एम का जो सरिया होता है दोस्तों उसमें जो एक बंडल होता है उसमें दस सरिया के आसपास होता है। तो ये चीज़ तो आप देख ही लोगे कि उसमें एक का देख लो कि उसमें कितने हैं, एक बंडल में कितने हैं, बाकी आपका एक मीटर का ये है ही, ठीक है, समझ रहे हो ना, ये एक मीटर का तो आपका है ही, और जितने उसमें बंडल में वो होगी, मतलब सॉरी एक लेंथ, एक लेंथ का तो होगा ही आपका, ये एक आपका जो बारह मीटर के जो लेंथ है दस एम की सरिये का इतना वेट हो गया, और जितने उसमें बंडल में एक उसमें हो वो देख लो, और जितने फिर टोटल आपके बंडल हों वो, वो, उसको उससे इंटू कर दो, ठीक है। Seven point four four into ten ये आपका आ गया seventy four point four K G, मतलब कि जो आपका दस एम का जो सरिया का एक बंडल होगा उसका चौहत्तर पॉइंट चार के जी वेट होगा दोस्तों, ठीक है, बहुत आसान है। और एक बार एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं, तो बारह जो एम एम का सरिया है उसका भी देख लेते हैं, बारह इंटू बारह अपॉन एक सौ पैंसठ, तो इसका जो वेट आया इसको सोल्व करने के बाद zero point eight nine K G per metre, ठीक है। जीरो पॉइंट एट नाइन को हमने जब ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया टेन पॉइंट सिक्स एट, ठीक है, ये हमारा आ गया टेन पॉइंट सिक्स एट आ गया, टेन पॉइंट सिक्स एट आ गया एक सरिये का ट्वेल्व मीटर की का टेन एम एम, ठीक है। तो टेन पॉइंट सिक्स एट को हमने आठ से किया, आठ से क्यों किया, जो बारह एम का जो सरिया होता है दोस्तों उसमें एक बंडल में आठ ही होते हैं, तो टेन पॉइंट सिक्स एट को हमने एट से मल्टीप्लाई किया eighty five point four four K G, ठीक है, eighty five point four four K G ये एक बंडल का वेट आ गया।
तो दोस्तों ये था एक बहुत ही आसान तरीका जो कि एक सिविल इंजीनियर अपना उसमें यूज़ करता है वेट निकालने में। और दोस्तों अगर आप भी एक सिविल इंजीनियर हैं और आपको एक दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही सिविल इंजीनियर से रिलेटेड वीडियो आगे बनाता रहूँगा जो कि एक आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। और वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मतलब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए ताकि किसी ज़रूरतमंद दोस्त को फ़ायदा ज़रूर हो सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।